हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस टेस्ट 21-22 के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो Jamia Millia Islamia का एंट्रेंस टेस्ट है वो कौन सी लैंग्वेज में आता है, हिंदी में या फिर इंग्लिश में, और या फिर दोनों लैंग्वेज में आपका एंट्रेंस आता है। ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वन बाय वन हम जो है कुछ कोर्सेज़ के बारे में बात करने वाले हैं जिससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा बच्चों को डाउट आता है। आइए हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि आपके कोर्स का जो एंट्रेंस टेस्ट है वो कौन सी लैंग्वेज में आता है। आपको सिर्फ और सिर्फ पास्ट ईयर पेपर चेक करने हैं। अगर past year paper entrance test के जो पेपर होते हैं पास्ट ईयर के, अगर वो हिंदी में है, इंग्लिश में है, या फिर दोनों लैंग्वेज में है, या फिर हिंदी इंग्लिश उर्दू तीनों में है, तो आपका एंट्रेंस टेस्ट उसी लैंग्वेज में आएगा। और अगर सिर्फ एक ही लैंग्वेज में है तो आपका एंट्रेंस टेस्ट एक ही लैंग्वेज में आएगा। आइए अब हम बात करते हैं एक एक करके, जिससे सबसे ज़्यादा जो डाउट आते हैं वो आते हैं बी बी ए पॉलिटिकल साइंस के बच्चों को। फिर बात करेंगे सेकंड नंबर पे, फिर थर्ड नंबर पे। तो जो भी इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं जिससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा डाउट आए हैं वो सारे हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले बीए और बीए पॉलिटिकल साइंस। तो बीए और बीए पॉलिटिकल साइंस का जो एंट्रेंस टेस्ट का जो पेपर है वो जैसे कि आप लोगों को पता है कि कॉमन ही पेपर होता है, जिसका कोर्स कोड है बी ज़ीरो फाइव। तो इसका जो एंट्रेंस टेस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज में आता है, इंग्लिश। कौन सी लैंग्वेज में आता है? इंग्लिश। तो अब आप लोगों को डाउट नहीं आना चाहिए कि बीए और बीए पॉलिटिकल साइंस का एंट्रेंस टेस्ट क्या हिंदी में आता है या फिर इंग्लिश में आता है। तो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में आता है। आप पास्ट ईयर के पेपर भी देख सकते हैं, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट सेकंड सेकंड कोर्स है वो है बीएड। अब बीएड से रिलेटेड सबसे ज़्यादा बच्चों को डाउट आता है। क्यों डाउट आता है? क्योंकि देखिए क्या है, बीएड का आपको पता होना चाहिए कि एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेंज हो गया है 2020 से। 2020 में ही एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेंज हुआ था, तो मैंने आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म करा था जो भी बच्चे 2020 में अपीयर हो रहे थे, लेकिन वो 2019 के अकॉर्डिंग ही प्रिपरेशन कर रहे थे, जबकि मैंने बता दिया था कि एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेंज हो गया है, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग एंट्रेंस की प्रिपरेशन करें। ये चीज़, क्योंकि न्यू सिलेबस में क्या था, न्यू सिलेबस में आप देखेंगे तो कि सब्जेक्टिव पार्ट से आपके क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे। तो 2019 में क्या हुआ था, अगर हम बात करें 2019 की, 2018 के और 2017 में जो एंट्रेंस टेस्ट का पेपर होता था वो सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज में आता था, उसमें आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आते थे, तो काफ़ी सारी चीज़ें होती थी। लेकिन 2020 से क्या हुआ है, एंट्रेंस टेस्ट का पेपर का पैटर्न चेंज हो गया है, एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस चेंज हो गया। वो आप वीडियो देख लीजिएगा बीएड की, उसमें आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। और जो एंट्रेंस टेस्ट का पेपर है वो जो आता है अब, वो आता है तीनों लैंग्वेज में, हिंदी में भी, इंग्लिश में भी और उर्दू में भी। ठीक है, तो ये डाउट आपका बीएड के बच्चों का भी डाउट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो है BA honours sociology, psychology और जियोग्राफी। तो बीए ऑनर्स सोशियोलॉजी का, साइकोलॉजी का, जियोग्राफी का भी जो एंट्रेंस टेस्ट का पेपर है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज में आता है, वो है इंग्लिश। नेक्स्ट बात करते हैं बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री फिजिक्स। तो बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री और फिजिक्स का भी एंट्रेंस टेस्ट का क्वेश्चन पेपर एक ही लैंग्वेज में आता है, वो है इंग्लिश। नेक्स्ट बात करते हैं बैचलर ऑफ होटल मैनेजमेंट। अभी भी लेटेस्ट बच्चों ने कमेंट करा था होटल मैनेजमेंट से रिलेटेड, अभी भी डाउट आए थे, तो उनका भी एंट्रेंस टेस्ट का पेपर कौन से लैंग्वेज में आता है? इंग्लिश में ही आता है। ये भी आप अब बीए ऑनर्स हिंदी और इंग्लिश का आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, बीए ऑनर्स इंग्लिश का एंट्रेंस टेस्ट है तो वो तो इंग्लिश में ही आएगा। बात करते हैं B L L B honours और B L L B honours self finance, दोनों का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का पेपर है, एक ही पेपर है, आपको पता है इसका कोर्स कोड है बी ट्वेंटी सिक्स। इसका भी जो एंट्रेंस टेस्ट का पेपर है वो एक ही लैंग्वेज में आता है, वो है इंग्लिश। ठीक है, बीए ऑनर्स हिस्ट्री का एंट्रेंस टेस्ट का जो सिलेबस है आपको पता ही होगा, और एंट्रेंस टेस्ट के पेपर की जो लैंग्वेज है वो है सिर्फ और सिर्फ English. BBA, BCom honours, BA honours economics, तीनों का एंट्रेंस टेस्ट का पेपर कौन सी लैंग्वेज में आता है? इंग्लिश। ज़्यादातर कोर्सेज के जो एंट्रेंस टेस्ट के पेपर हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज में आते हैं, वो है इंग्लिश। और अगर हम बात करें स्कूल के एप्लीकेशन फॉर्म की, सॉरी स्कूल के एंट्रेंस टेस्ट की, तो स्कूल का जो एंट्रेंस टेस्ट है वो तीनों लैंग्वेज में आता है, हिंदी में भी, इंग्लिश में भी और उर्दू में भी। ठीक है, नेक्स्ट बीएससी बायोसाइंस और बायोटेक का भी जो एंट्रेंस टेस्ट का पेपर है वो तीनों सॉरी एक ही लैंग्वेज में आता है, इंग्लिश। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नॉर्मली जो आपका एंट्रेंस टेस्ट है, बीपीटी के बारे में बात कर लें, उसका भी एंट्रेंस टेस्ट इंग्लिश में ही आता है। अब बात आती है कि अगर मान लीजिए अभी भी काफ़ी कोर्सेज रह गए हैं, पर जो नॉर्मली बच्चों के डाउट्स थे मैंने वो कोर्सेज कवर कर लिए हैं। इसके अलावा आप लोगों के डाउट आए कोर्सेज के तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा या कमेंट में ही आपको आंसर दे दूंगा। लेकिन कमेंट में आंसर देने के बाद आप सेटिस्फाई नहीं होते आंसर से और फिर भी सेम क्वेश्चन दोबारा पूछते हैं मुझसे, क्या एंट्रेंस टेस्ट हिंदी में नहीं आता, क्या एंट्रेंस टेस्ट इंग्लिश में ही आता है? तो ये चीज़ है, तो वही मैं आपको बता रहा हूँ। आपको सिंपल कुछ नहीं करना, आपको जस्ट पास्ट ईयर पेपर देखना है, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका एंट्रेंस टेस्ट कौन सी लैंग्वेज में आता है। ठीक है, थैंक यू.